खापरखेड़ा थाना क्षेत्र में चल रहे अवैध धंधों को रोकने के लिए अभियान चलाया जा रहा है, जिसके चलते गुरुवार की रात स्थानीय पुलिस ने रात में टीमों का गठन कर सात अवैध धंधों की दुकानों पर एक साथ छापेमारी कार्रवाई की है।
जिसमें कुल सत्रह लाख पचासी हजार दो सौ रुपए का मुद्देमाल जब्त कर कुल 26 आरोपियों को हिरासत में ले लिया गया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार खापरखेड़ा अन्ना मोड़ से रेलवे चौकी तक मुख्य मार्ग पर कुल सात इलेक्ट्रिकल गेम पार्लर की दुकानों पर छापेमारी की गई है। ग्राहकों के साथ दुकान मालिकों को भी हिरासत में ले लिया गया है। उनके पास से नकद मोबाइल भी जब्त किए गए हैं और आरोपियों को नोटिस देकर छोड़ दिया गया। खास बात यह है कि खापरखेड़ा क्षेत्र में कई वर्षों से इलेक्ट्रिक गेम पार्लर की दुकानों में बढ़ने से कई ग्राहक बर्बादी की राह पर थे। क्षेत्र में चल रहे अवैध धंधों की गुप्त जानकारी के आधार पर खापरखेड़ा पुलिस ने सात टीमें गठित कर पुलिस वाहन के साथ निजी वाहन से जाकर एक ही समय पर छापा मारा गया। बताया जा रहा है कि मुख्य मार्ग स्थित वीडियो पार्लर में लगे इलेक्ट्रॉनिक मशीन पर लोगों से पैसे लेकर जुआ खेला जा रहा था। इसके पुलिस उप विभागीय अधिकारी कामठी परिमंडल कामठी द्वारा प्राप्त पुख्ता सूचना के आधार पर पुलिसकर्मियों की सात टीमें कर्मचारियों के साथ चेमरी गेट के सामने विभिन्न वीडियो गेम पार्लरों में गई, जहां जुआ खेलते हुए लोग पाए गए। इस बीच उनकी तलाशी के दौरान नकदी और दुकान से कुल अट्ठासी इलेक्ट्रॉनिक मशीनों और उनकी पीतल की चाबियां उन सभी दुकानों से जब्त की गई। उक्त आरोपियों के खिलाफ धारा चार पाँच के तहत मामला दर्ज किया गया है। छापामार कामगिरी पुलिस अधीक्षक विशाल आनंद, अपर पुलिस अधीक्षक डॉक्टर संदीप पखाले, सहायक पुलिस अधीक्षक तथा पुलिस उप विभागीय अधिकारी आशित कामड़े, खापरखेड़ा थानेदार प्रवीण मुंडे, इनके मार्गदर्शन में सहायक पुलिस निरीक्षक दीपक क्रांडेवार, लक्ष्मी मलकुवार, पुलिस उप निरीक्षक सूर्यप्रकाश मिश्रा, राजेश पीसे, कैलाश पवार, उमेश ठाकरे, शंकर काकड़े, आशीष भूरे, प्रफुल्ल राठौड़, विनोद कनौजिया, संजय कासेकर, रंजना नागमोते, प्रदीप मने, प्रमोद भोयर, राजू भोयर, मुकेश वाघाड़े, दीपक रेवतकर, किशोर येलेकर, बादल गिरी, शेखर वानखेड़े, संदीप वाघमारे, अमित खोबरागड़े, राजकुमार सतूर, शत्रुघ्न वाहने, योगेश तितरमारे, शुभांगी गुगल इन्होंने की। INBCN News के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजभिये की रिपोर्ट।